Current affair weekly dose series का हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में देश के सबसे लंबे मोटर रेबेल सिंगल लेन पुल का उद्घाटन किस राज्य में हुआ है? और इसका सही आंसर है उत्तराखंड। उत्तराखंड के टेहरी गढ़वाल डिस्ट्रिक्ट में भारत के सबसे लंबे single lane motorable suspension bridge का उद्घाटन किया गया है और ये राज्य के 20वें स्थापना दिवस के उपलक्ष्य में 9 नवंबर 2020 को राज्य के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत द्वारा इस पुल का उद्घाटन किया गया है। और ये पुल जो है ये 725 मीटर्स लंबा जिस है, जिसको 14 सालों में टेहरी लेक के ऊपर 2.95 करोड़ रुपए की लागत से तैयार किया गया है। इसी के साथ में हमारे पास में उत्तराखंड से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर कौन है? और इसका सही आंसर है त्रिवेंद्र सिंह रावत। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड के गवर्नर कौन है? और इसका आंसर है बेबी रानी मौर्य। हमारा आज का अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य की तेजपुर लीची को जीआई टैग मिला है? और इसका सही आंसर है Assam. Agriculture and processed food products export development authority ने आसाम तेजपुर लीची को जीआई टैग दिए जाने की घोषणा की है। हालाँकि जीआई टैग की लिस्ट में लीची का नाम जो है वो 2015 से ही लिस्ट में शामिल था। जीआई टैगिंग के लिए 28 अगस्त 2013 को North Eastern Regional Agriculture Marketing Corporation Limited द्वारा आवेदन किया गया था। इसी के साथ में हमारे पास में आसाम से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है। हमारा पहला क्वेश्चन है, आसाम के चीफ मिनिस्टर, सॉरी नागालैंड के chief minister. Current affair weekly dose series का हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य की तेजपुर लीची को जीआई टैग मिला है? और इसका सही आंसर है आसाम।
Agriculture and processed food products export development authority ने आसाम तेजपुर लीची को जीआई टैग दिए जाने की घोषणा की है। हालाँकि जीआई टैग लिस्ट में लीची का नाम जो है वो 2015 से ही ऐड किया जा चुका था। 28 अगस्त 2013 को North Eastern Regional Agricultural Marketing Corporation Limited द्वारा लीची का नाम जो है वो जीआई टैग के लिए आवेदन किया गया था। इसी के साथ में हमारे पास में आसाम से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है। हमारा पहला क्वेश्चन है who is the chief minister of Assam? Assam के मुख्यमंत्री कौन है? और इसका आंसर है सर्बानंद सोनोवाल। नेक्स्ट है, आसाम के गवर्नर कौन है? इसका आंसर है professor Jagdish Mukhi. Current affair today का हमारा अगला क्वेश्चन है, your best day is today पुस्तक के लेखक कौन है? Your best day is today पुस्तक के लेखक कौन है? और इसका आंसर है अनुपम खेर, यानी ऑप्शन ए। जाने माने एक्टर अनुपम खेर द्वारा your best day is today शीर्षक एक नई बुक लिखी गई है। उन्होंने इस बुक में कोरोना वायरस जो महामारी है इसमें देशव्यापी लॉकडाउन के दौरान अपने जो अनुभव थे उन सभी को शेयर किया है। और इससे पहले उन्होंने अपनी एक बुक लिखी थी जिसमें उन्होंने अपनी जीवनी lessons life taught me unknowingly and the best thing about you is you नामक थी। और इसी के साथ अनुपम खेर जो हैं ये दो राष्ट्रीय पुरस्कार भी आ, इनको मिले हुए हैं। हमारा आज का अगला क्वेश्चन है, हॉर्नबिल फेस्टिवल का संबंध किस राज्य से है? और इसका सही आंसर है नागालैंड। नागालैंड गवर्नमेंट ने देश में बढ़ते हुए कोविड 19 के केसेस को मद्देनजर रखते हुए हॉर्नबिल फेस्टिवल को वर्चुअली सेलिब्रेट किए जाने का डिसीजन लिया है और इस महोत्सव को फेस्टिवल ऑफ फेस्टिवल्स के नाम से भी जाना जाता है। इसे हर साल 1 दिसंबर से लेकर 10 दिसंबर तक नागा जो ट्राइब्स हैं, नागा जो जनजातियाँ हैं, उनकी संस्कृति, कल्चर, हेरिटेज, फूड और कस्टम्स यानी संस्कृति, विरासत, भोजन और रीति रिवाजों को दर्शाने के लिए सेलिब्रेट किया जाता है। और इसी के साथ में हमारे पास में नागालैंड से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, नागालैंड के चीफ मिनिस्टर कौन है? और इसका आंसर है नेफ्यू रियो। नेक्स्ट है, नागालैंड के गवर्नर कौन है? इसका आंसर है आर एन रवि।
हमारा आज का अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जेसीबी साहित्य पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? और इसका आंसर है एस हरीश, यानी option A. Malayalam author S Harish को जेबी जेसीबी प्राइज और लिटरेचर 2020 से सम्मानित किया गया है और इसे पब्लिश किया जाएगा बाय हार्पर कॉलिंस इंडिया। और as per the norms Malayalam author जो हैं उन्हें प्राइज, कैश प्राइज मिलेगा 25 लाख रुपीस का और जो ट्रांसलेटर हैं उनको एडिशनल प्राइज दिया जाएगा rupees 10 lakh. Current affair weekly dose series का हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में तेरहवें अर्बन मोबिलिटी इंडियन सम्मेलन 2020 का उद्घाटन किसने किया है? और इसका सही आंसर है Hardeep Singh Puri. Ministry of housing and urban affairs ने तेरहवें अर्बन मोबिलिटी इंडिया कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया और इस उद, इस आयो, इस कॉन्फ्रेंस का आयोजन जो उद्घाटन जो है वो housing and urban affairs minister Hardeep Singh Puri द्वारा किया गया था। और एक दिन भर चलने वाला ये सम्मेलन जो था इसका मेन जो थीम था वो था emerging trends in urban mobility. और इस कॉन्फ्रेंस में जो मेन फोकस किया गया था वो किया गया था कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के आ, से क्या-क्या चुनौतियाँ हैं वो उत्पन्न हुई हैं और उनका समाधान करने के लिए राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर किए गए उपायों को ध्यान केंद्रित किया गया था। Current affair today का हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में वर्ल्ड्स फर्स्ट 6G सैटेलाइट हाल ही में वर्ल्ड्स फर्स्ट 6G एक्सपेरिमेंट सैटेलाइट किस देश ने लॉन्च की है? और इसका सही आंसर है चाइना, यानी ऑप्शन ए। चाइना ने दुनिया के पहले 6G एक्सपेरिमेंट सैटेलाइट को लॉन्च किया है और यह 6G सैटेलाइट उन तीन चीनी सैटेलाइट्स में से एक है जिन्हें सक्सेसफुली डेवलप किया गया है बाय अर्जेंटीना कंपनी स्टीलॉजिक द्वारा। 10 कमर्शियल रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट्स को डेवलप किया गया था। उन्हीं में से एक जो है वो ये six G Chinese six G experiment satellite है और यह चीन की लॉन्ग मार्च सीरीज का तीन सौ इक्यावनवा रॉकेट था। इसी के साथ में हमारे पास में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है। पहला क्वेश्चन है, चाइना की कैपिटल क्या है? और इसका आंसर है बीजिंग। नेक्स्ट है, चाइना की करेंसी क्या है, यानी मुद्रा क्या है? और इसका आंसर है रेनमिनबी।
रेन मिनबी। नेक्स्ट है, चाइना के प्रेसिडेंट कौन है? और इसका आंसर है शी जिनपिंग। हमारा आज का अगला क्वेश्चन है, हाल ही में Tata literature life time achievement award से किसे सम्मानित किया गया है? और इसका आंसर है रस्किन बॉन्ड, यानी ऑप्शन ए। भारत के सबसे प्रसिद्ध लेखकों में से एक रस्किन बॉन्ड को Tata literature life life time achievement award 2020 से सम्मानित किया गया है और उनके अब तक लगभग 100 के करीब किताबों का अनुभव उनके पास में है। हमारा अगला क्वेश्चन है, नेशनल एजुकेशन डे किस दिन मनाया जाता है? और इसका सही आंसर है इलेवेंथ ऑफ नवंबर, यानी option D. National education day यानी राष्ट्रीय शिक्षा दिवस हर साल देश भर में 11 नवंबर को सेलिब्रेट किया जाता है और इस दिन को मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद की बर्थ एनिवर्सरी के रूप में याद किया जाता है। मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद जो है वो फर्स्ट एजुकेशन मिनिस्टर थे इंडिपेंडेंट इंडिया के। Current affair weekly dose series का हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में आईपीएल 2020 ट्रॉफी किस टीम ने जीती है? और इसका सही आंसर है मुंबई इंडियंस। मुंबई इंडियंस ने dream eleven Indian Premier League 2020 के फाइनल में दिल्ली कैपिटल्स को हराकर आईपीएल 2020 का जो खिताब है वो सीज़न अपने नाम किया है। और मुंबई ने जीत के लिए 157 रन्स का पीछा करते हुए मुंबई टीम के कैप्टन रोहित शर्मा ने 51 बॉल्स पर 68 रन बनाए और साथ ही मुंबई इंडियंस ने 2019 के आईपीएल में चेन्नई सुपर किंग्स को हराकर जीत हासिल की थी। Current affair weekly dose series का हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में smart hub merchant solutions 3.0 for small and medium enterprises किस बैंक ने लॉन्च किया है? इसका सही आंसर है HDFC bank. HDFC bank ने small and medium size enterprises के लिए स्मार्ट हब मर्चेंट सॉल्यूशंस 3.0 को लॉन्च करने की घोषणा की है। ये जो आ, समाधान है इससे जो मर्चेंट्स हैं या ये कहें कि जो सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोफेशनल्स हैं, उनके लिए तुरंत चालू खाते और दुकान online, in store, online and on the go open भुगतान स्वीकार करने के लिए सक्षम बनाएगा। और साथ ही साथ इसी के साथ बैंक का प्लान है कि इसके साथ 20 मिलियन जो स्मॉल एंड मीडियम मर्चेंट्स हैं या जो प्रोफेशनल सर्विसेज हैं जैसे doctors, pharmaceutical, salon, laundry services, metro, जो मेट्रो, सेमी अर्बन और रूरल इंडिया में है, उन सभी को कवर किया जाएगा अगले तीन सालों में। हमारा आज का अगला क्वेश्चन है, हाल ही में दूसरे विश्व स्वास्थ्य एक्सपो का उद्घाटन कहाँ पर हुआ है? और इसका सही आंसर है वुहान यानी ऑप्शन ए। मध्य चीन यानी सेंट्रल चाइना हुबई प्रोविंस की राजधानी वुहान में 11 नवंबर को सेकेंड वर्ल्ड हेल्थ एक्सपो का इनाग्रेशन किया गया और इस साल के एक्सपो का मेन फोकस जो था वो ग्लोबल हेल्थ इंडस्ट्री के most cutting edge science and technology पर केंद्रित किया जा रहा था, जिससे कि वुहान में city of global health industry बनाने में मदद मिलेगी। इसी के साथ में हमारे पास में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं चाइना से रिलेटेड। पहला क्वेश्चन है चाइना की कैपिटल यानी चाइना की राजधानी क्या है और इसका आंसर है बीजिंग। नेक्स्ट है चाइना की करेंसी यानी मुद्रा क्या है, इसका आंसर है रेनमिनबी। नेक्स्ट है चाइना के प्रेसिडेंट कौन है और इसका आंसर है Xi Jinping. Current affair weekly dose series का हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में pay out links for small businesses किसने लॉन्च किया है? इसका सही आंसर है पेटीएम यानी ऑप्शन बी। पेटीएम ने कारोबारियों के लिए पे आउट लिंक्स लॉन्च किया है जो कि कस्टमर्स, एम्प्लॉयज, वेंडर्स को सक्षम बनाएगा, वो भी बिना उनसे बैंक की जानकारी लिए। और इसका जो मेन उद्देश्य है वो है गेमिंग, रिटेल, एक्सपोर्ट, मैन्युफैक्चरिंग और ई कॉमर्स के छोटे कारोबारियों की मदद करना है। इसी के साथ में हमारे पास में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, जैसे कि पेटीएम की स्थापक, संस्थापक कौन है और इसका आंसर है विजय शेखर शर्मा। नेक्स्ट है पेटीएम का हेडक्वार्टर यानी मुख्यालय कहाँ स्थित है, इसका आंसर है नोएडा, उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास में आता है पेटीएम की स्थापना कब हुई थी और इसका आंसर है 2010 में। हमारा आज का अगला क्वेश्चन है, हाल ही में international table tennis federation women's world cup title किसने जीता है और इसका सही आंसर है चिन मेंग। टेबल टेनिस की दुनिया में, टेबल टेनिस की दुनिया की नंबर वन खिलाड़ी चिन मेंग ने अपने कॉम्पिटिटर सुन यनशंगा को हराकर International Table Tennis Federation Women World Cup table tennis title का खिताब जो है वो अपने नाम किया है। और ये जो टूर्नामेंट है ये चीन के वहाई में खेला गया था। इसी के साथ में इससे रिलेटेड हमारे पास कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हमारा पहला क्वेश्चन है, इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन के प्रेसिडेंट कौन है? और इसका आंसर है थॉमस विकार्ट। नेक्स्ट है, इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन का हेडक्वार्टर यानी मुख्यालय कहाँ स्थित है? और इसका आंसर है लाजीन, स्विट्जरलैंड में। नेक्स्ट है, आईटीटीएफ की स्थापना कब हुई थी? इसका आंसर है 1926 में। दोस्तों, हमारा आज का अगला क्वेश्चन है, हाल ही में सींचा समाधान मोबाइल ऐप किसने लॉन्च की है? और इसका सही आंसर है नवीन पटनायक। मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने किसान संबंधी कार्यालयों का दौरा करने पर जो किसानों द्वारा सामान की जाने वाली सिंचाई समस्याओं को दूर करने के लिए सींचा समाधान नामक एक मोबाइल ऐप को शुभारंभ किया गया है। इस एप्लीकेशन को लॉन्च करने के साथ-साथ अब किसानों को जो है वाटर रिसोर्सेज डिपार्टमेंट्स में जाने की आवश्यकता नहीं है, वो अपने किसी वीडियो या फोटोग्राफ के थ्रू ही अपनी जो समस्या है उसे भेज सकते हैं और जो फार्मर्स हैं उनको कंप्लीट उनकी जो स्टेटस जो कंप्लेंट है उसका कंप्लीट स्टेटस जो है वो एक एसएमएस के थ्रू इन्फॉर्म किया जाएगा। इसी के साथ में हमारे पास कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर कौन है? इसका आंसर है नवीन पटनायक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उड़ीसा की कैपिटल क्या है? इसका आंसर है भुवनेश्वर। और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास में आता है, उड़ीसा के गवर्नर यानी राज्यपाल कौन है? इसका आंसर है गणेशी लाल। मेरी वीडियो को ध्यान से सुनने के लिए धन्यवाद दोस्तों। अगर आप मुझे कोई सुझाव देना चाहते हैं तो उसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और अगर आप किसी टॉपिक को डिटेल में डिस्कस करना चाहते हैं तो उसे भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। नेक्स्ट वीक फिर मिलते हैं करंट अफेयर वीकली डोज की एक नई सीरीज के साथ। तब तक के लिए थैंक यू।